2011 का जनगणना हुआ हुआ है, 2021 में 22 में हो जाना चाहिए था, 23 हो गया, 24 में भी चूंकि चुनाव है तो आसार नजर नहीं आ रहा। इन 11-12 सालों में जो पॉपुलेशन बढ़ी, जिसको जिनके हिसाब से उनको उसका लाभ नहीं मिला, ऐसे लोग जो वंचित रह गए, जो दबे कुचले तबके के लोग हैं, जो इन चीज़ों से छूट गए, उसका क्या?
सब कुछ बता दिया जाएगा जिनको बताना है, लेकिन एक बात तो स्पष्ट है कि जो गणना हो रही है, जाति गणना, ये देश के लिए ऐतिहासिक रूप से मील का पत्थर साबित होगा।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
और देश के इतिहास में 1931 के बाद पहला ऐसा राज्य है बिहार जो जातीय गणना करा करके जो पिछड़ा समाज है, जो अति पिछड़ा समाज है, जो वंचित तबका है, जो कमेरे वर्ग हैं, जो गरीब हैं, जो झोपड़ियों में रहने वाले लोग हैं, जो ठेला और खोमचा पर दुकान लगाते हैं, उनकी वास्तविक स्थिति क्या है वो जानने का मौका मिलेगा।
हम्म। हम्म।
जाति और कोड दोनों पहले से भी रहा है, कोई आज का मामला नहीं है।
हम्म। हाँ।
चूँकि इस तरह का एक क्रिएशन किया जा रहा है माहौल को उन लोगों के द्वारा जो कहीं ना कहीं जातीय गणना होने के समय उनको बेचैनी है, उन लोगों को बेचैनी हो रही है जो कहीं ना कहीं इन लोगों को उपेक्षित रह करके स्वयं को आगे रख करके राजनीति में, समाज के अन्य मामलों में वो अपने आप को स्थापित करने का काम करते रहे।
हम्म। हम्म।
आरक्षण इस देश की सच्चाई है, झुठला दीजिएगा।
ठीक है, सही है,
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान लिखा, उस संविधान के अंदर में भी जिस तरह के आरक्षण के प्रावधान है उसको झुठला दीजिएगा।
सही बात है।
जिनकी ये मंशा है कि आरक्षण को ख़त्म कर देना चाहिए, जिन्होंने जिनको कि एक अलग ही तरीके से आरक्षण देना है, उनकी बात छोड़ दीजिए।
हम्म।
वो तो कभी चाहते ही नहीं है कि जो दबे कुचले लोग हैं वो उठें, वो तो चाहते हैं कि आरक्षण ख़त्म हो जाए।
हम्म।
ये तो भाजपा की की मंशा है। तो आज आप सोचिए कि जो भाजपा जो केंद्र सरकार में बैठी है, उसका ये हर तरीके से ये उनका दायित्व बनता था कि ये अभी जनगणना कराए। कि पहले तो पहले तो आरक्षण, पहले तो जनगणना की बात कर लीजिए, आपसे तो जनगणना नहीं हुआ, आप किस तरीके से अलॉट करेंगे, पैसों का अलॉटमेंट किस तरीके से होगा, किस आधार पे करेंगे, कैसे करेंगे, आपको कोई मतलब ही नहीं है। तो क्या?
सब कुछ बता दिया जाएगा जिनको बताना है, लेकिन एक बात तो स्पष्ट है कि जो गणना हो रही है, जाति गणना, ये देश के लिए ऐतिहासिक रूप से मील का पत्थर साबित होगा।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
और देश के इतिहास में 1931 के बाद पहला ऐसा राज्य है बिहार जो जातीय गणना करा करके जो पिछड़ा समाज है, जो अति पिछड़ा समाज है, जो वंचित तबका है, जो कमेरे वर्ग हैं, जो गरीब हैं, जो झोपड़ियों में रहने वाले लोग हैं, जो ठेला और खोमचा पर दुकान लगाते हैं, उनकी वास्तविक स्थिति क्या है वो जानने का मौका मिलेगा और उनके पारिवारिक स्थिति को भी जानने का मौका मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और साथ ही साथ जो जातिगत आधार पर उनके साथ उपेक्षा होती रही है, उस उपेक्षा को समाप्त करने की दिशा में सरकार के स्तर से जो योजना बनाई जाएगी उसमें मील का पत्थर साबित होगा।
या, या, ये एक सवाल है भैया। हम्म। एक सवाल है कि क्या आप जाति नहीं लिखा जाएगा, यही कोड ही लिखा?
जाति और कोड दोनों पहले से भी रहा है, कोई आज का मामला नहीं है।
हम्म। हाँ।
क्योंकि इस तरह का एक क्रिएशन किया जा रहा है माहौल को उन लोगों के द्वारा जो कहीं ना कहीं जातीय गणना होने के समय उनको बेचैनी है, क्योंकि उनको ये बात पता है कि जो ये समाज है, जिनको हम हक और अधिकार देना चाहते हैं, जिनको हम सम्मान देना चाहते हैं, जिनके लिए हम योजना में जो उपेक्षित रहे हैं उनको हम शामिल करना चाहते हैं, तो उन लोगों को बेचैनी हो रही है जो कहीं ना कहीं इन लोगों को उपेक्षित रह करके स्वयं को आगे रख करके राजनीति में समाज के अन्य मामलों में वो अपने आप को स्थापित करने का काम करते रहे।
हम्म। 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 रितु जी, आपके अपार्टमेंट में पहुंचेगा और पूछेगा कि बताइए कौन जाति, क्या बताइए?
देखिए, इसको इस तरह से क्यों हवा बना रहे हैं? एक बात बताइए, आरक्षण इस देश की सच्चाई है, झुठला दीजिएगा।
हम्म। ठीक है, सही है,
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान लिखा, उस संविधान के अंदर में भी जिस तरह के आरक्षण के प्रावधान है उसको झुठला दीजिएगा।
सही बात है।
जिनकी ये मंशा है कि आरक्षण को ख़त्म कर देना चाहिए, जिन्होंने जिनको कि एक अलग ही तरीके से आरक्षण देना है, उनकी बात छोड़ दीजिए।
हम्म।
वो तो कभी चाहते ही नहीं है कि जो दबे कुचले लोग हैं वो उठें, वो तो चाहते हैं कि आरक्षण ख़त्म हो जाए।
हम्म।
ये तो भाजपा की की मंशा है। तो आज आप सोचिए कि जो भाजपा जो केंद्र सरकार में बैठी है, उसका ये हर तरीके से ये उनका दायित्व बनता था कि ये अभी जनगणना कराए।
जातीय जनगणना।
नहीं नहीं, जनगणना, ठीक है, जनगणना पर आकर 2011 का जनगणना हुआ हुआ है, 2021 में 22 में हो जाना चाहिए था, 23 हो गया, 24 में भी चूंकि चुनाव है तो आसार नजर नहीं आ रहा।
हम्म।
इन 11-12 सालों में जो पॉपुलेशन बढ़ी, जिसको जिनके हिसाब से उनको उसका लाभ नहीं मिला, ऐसे लोग जो वंचित रह गए, जो दबे कुचले तबके के लोग हैं, जो इन चीज़ों से छूट गए, उसका क्या? आपने कहा, आप बहुत कॉलर ऊंचा करते हो कि हमने इतने करोड़ लोगों को, 80 करोड़ लोगों को हमने अंत्योदय में रखा और राशन का लाभ दिया। और अगर आप मुझे बताएंगे कि 2011 से अब तक जो छूट गए भाई बढ़ा होगा जनसंख्या तो उसमें बीपीएल भी तो होंगे जिनको राशन का लाभ मिलना चाहिए। उनकी मौत का जिम्मेवार कौन होगा? उनकी भूख का जिम्मेवार कौन होगा? शर्म तो इन्हें आनी चाहिए कि पहले तो पहले तो आरक्षण, पहले तो जनगणना की बात कर लीजिए। आपसे तो जनगणना नहीं हुआ, आप किस तरीके से अलॉट करेंगे? पैसों का अलॉटमेंट किस तरीके से होगा? किस आधार पे करेंगे? कैसे करेंगे? आपको कोई मतलब ही नहीं है। तो क्या ऐसे में तो ऐसे में ऐसे में बिहार के हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेगा उनके भरोसे कि केंद्र सरकार जो है सो करवाएगी, जनगणना कराएगी, कर, जनगणना कराएगी, उनके भरोसे तो बैठे नहीं रहना।
वो तो कह रहे हैं हम सामाजिक समरसता दिवस मना रहे हैं।
हमें ये देखना है कि जो सरकारी लाभ है, जिस आधार पे उन लाभों का आवंटन किया गया है, चाहे वो जाति के आधार पे है, जिस तरह से भाई एस सी एस टी को लाभ मिलता है ना, चाहे वो एग्ज़ाम में हो या किसी एंट्रेंस में हो, हर चीज़ में मिलता है। मेडिकल के एग्ज़ाम में है, इंजीनियरिंग के एग्ज़ाम्स में है, कॉलेजेस में है। जब हमें नहीं पता रहेगा कि किसकी संख्या कितनी है, किस, कितना अलॉटमेंट करना है, कैसे करेंगे आप, कैसे उसको लाभ देंगे, तो वो तो वो लोग हैं जो देखना ही नहीं चाहते हैं ना, वो उनको देखना ही नहीं चाहते हैं। उनको तो एक अलग तरीके से एक आरक्षण देना है या कह दीजिए कि आरक्षण खत्म कर देना है। हमें चिंता है उन लोगों की। देखिए, आरक्षण इस देश की सच्चाई है, आप नकार नहीं सकते हैं। और यहाँ पर अगर किसी भी योजनाओं का लाभ अगर सही लोगों तक पहुँचाना है, उसके लिए भी ज़रूरी है जानना कि किससे कितना लाभ है।
लेकिन वो तो कह रहे हैं कि बाबा साहब अंबेडकर का ये जो चौदह अप्रैल को जन्मदिन है, हम पूरे सप्ताह उनका जन्म उत्सव मनाएंगे।
सप्ताह भर मनाएंगे, लेकिन उनको, उनके मानने वाले लोगों को कुचलेंगे, जो उस समुदाय से आते हैं उनको कुचलने का काम करेंगे, उनके अधिकार को कुचलने का काम करेंगे। तो ये दिखावे का सप्ताह मनाने से क्या फ़ायदा? अगर इतनी ही चिंता होती तो अब तक जो ए सी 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 डाटा अगर वही पब्लिश अगर कर दिए होते, वही आ गया होता। क्या सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस नहीं है क्या? एस ई सी सी जो डाटा है उसके अंदर तो ऑलरेडी कास्ट है, वो अगर वो करवा दिए होते पूरे देश के स्तर पे, जो कि कराना चाहिए केंद्र को ही, किसी भी तरह का सेंसस कराने का अधिकार जो है वो केंद्र के पास है, और हम सेंसस करा भी नहीं रहे हैं। ये तो सिर्फ एक तरह से समझ लीजिए कि एक संख्या की एक गिनती हो गई, ठीक है। तो जो कराना था उनको वहाँ से वो हाइड करते हैं, वो हिडन करते हैं। वो हमारी तो मजबूरी है कि हम तो चाहते हैं कि लोगों को उसका अधिकार मिले, कोई छूटे नहीं, कोई बचे नहीं, उसके लिए हम करा रहे हैं, क्या दिक्कत है। और वो हम लोग बाबा साहब के जो विचार है उसको पालन करने वाले लोग हैं और वो दिखावा करने वाले लोग हैं, इसलिए सप्ताह मनाएंगे, लेकिन जिनको उनका अधिकार मिलना चाहिए उनको कुचलने का काम करेंगे।
एजाज जी, उन लोग सामाजिक समरसता दिवस मना रहे हैं, एक सप्ताह मनेगा और बताया जाएगा कि सामाजिक न्याय क्या है।
सामाजिक समरसता और भारतीय जनता पार्टी दोनों में विपरीत, दोनों की सोच अलग है।
हम्म, हम्म।
भारतीय जनता पार्टी कभी भी समाज की समरसता की सोच रखती ही नहीं है। वो वैमनस्यता कैसे बढ़े और वैमनस्यता बढ़ा करके कैसे वोट हासिल किया जाए, ये उनकी थ्योरी रही है और उसी थ्योरी पर ये काम करते रहे हैं। सामाजिक समरसता तो महागठबंधन सरकार ने नफरत की राजनीति को समाप्त करके बिहार से जो संदेश दिया है, देश ने भी सुना है। और देश स्तर पर आप देख रहे हैं कि बिहार के रास्ते जो मोहब्बत का संदेश गया है, जो समरसता का संदेश गया है, उसको लोगों ने सुना है और उसके अनुसार ही भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करने का लोगों ने संकल्प ले लिया है। क्योंकि लोगों को भी पता है कि 2024 का रिहर्सल भारतीय जनता पार्टी ने जब जब कोई धार्मिक आयोजन होता है तब तक उसको ये भुनाने का काम करते हैं और उसके माध्यम से अपना राजनीतिक रोटी सेकने का काम करते हैं। लेकिन देश की जनता ने इस बार उनको जवाब दे दिया। सर्टेन टाइम के लिए उन्होंने जिनका इस्तेमाल किया था वो लोग उतना देर तक काम किए, बाकी देश की जनता ने संदेश दे दिया कि हम लोग अब भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में फंसने वाले नहीं हैं। भारतीय जनता पार्टी का मतलब है वैमनस्यता बढ़ाओ, सत्ता के लिए अपना आधार बनाओ और कहीं ना कहीं सत्ता सुख और सत्ता भोग का काम करो, इसके अलावा उनको कोई काम नहीं।
चलिए, तो अब जातीय जनगणना शुरू होगा पंद्रह अप्रैल। कोड मिल चुका है, कोड अपना याद रखिएगा। वो जब आएंगे तो आपसे जात पूछेंगे, उसके बाद उस कोड को भी आपको बताना होगा और वो कोड मेंशन होगा। इनका कहना है कि ऐसे होने पर जो आंकड़े आएंगे उससे जो समाज में बैक बेंचर ऑफ सोसाइटी है उनको आगे मिलने का एक राह मिलेगा। आप जनता जंक्शन देख रहे थे।